हेलो दोस्तों, बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये डाउट रहता है, क्या Share Market में 10-20 रुपये भी Invest कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, 10-20 रुपये क्या, आप 1-2 रुपये भी Invest कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। क्यों नहीं करना है, चलिए हम बता देते हैं इस वीडियो में। इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा कम से कम कितने रुपए Invest करने हैं और क्यों करने हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम ओपन कर लेते हैं Upstox. Upstox ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके के stocks दिखाई दे रहे होंगे जो अलग-अलग प्राइस के हैं। यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ कुछ। ये देखिए विविधा, ये एक शेयर है विविधा के नाम से, ये एक रुपये नौ पैसे का है, आप इसे भी बाई कर सकते हो। इसी तरह और भी हैं बहुत छोटे-छोटे शेयर। ये ऊपर दिखाई दे रहा होगा आपको फ्लैट फेस के नाम से है, छः रुपये सत्तानवे पैसे का है दोस्तों, इसे भी बाई कर सकते हो। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ये आइडिया का शेयर है जो पंद्रह रुपये निन्यानवे अठानवे पैसे का है, इसे भी बाई कर सकते हो। इस तरीके से दोस्तों बहुत सारे छोटे-छोटे शेयर मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों पहले पूरी डिटेल जान लेनी चाहिए कि आपको ये शेयर क्यों नहीं खरीदने हैं। चलिए मैं आपको बता देता हूँ। पहले तो ये बात ध्यान रखें कि ये छोटे-छोटे शेयर वाली कंपनियाँ होती हैं, इनमें से बहुत सारी कंपनियाँ बर्बाद हो चुकी होती हैं। जी हाँ दोस्तों, जो कंपनियाँ पूरी तरह बर्बाद हो चुकी होती हैं उन्हीं के ये छोटे-छोटे शेयर होते हैं और इनमें बहुत सारे लोगों का पैसा भी बर्बाद हो चुका होता है। और बहुत सारी कंपनियां स्टार्ट भी होती हैं इतने कम प्राइस से, लेकिन आपको ख़रीदना नहीं है। ये शेयर है गोल्ड कैश के नाम से। अगर आप इस शेयर को बाई करते हो तो दोस्तों ये आपको पड़ेगा ग्यारह रुपये तिरासी पैसे का अभी। लेकिन दोस्तों अगर ये दुगनी प्राइस का भी हो जाता है, मतलब सौ परसेंट ग्रो कर जाएगा और ये हो जाएगा करीब बाईस तेईस रुपये का, अगर हो भी जाता है तब भी आपका पैसा चला ही जाएगा। क्यों चला जाएगा? क्योंकि दोस्तों जब आप शेयर बेचोगे, मतलब सेल करोगे, तो दोस्तों एक ब्रोकर चार्ज लगता है और ब्रोकर चार्ज होता है दोस्तों बीस रुपये। चाहे आप किसी भी ऐप में हो, Angel One, Upstox, Zerodha, Groww, चाहे कोई भी ऐप होगा दोस्तों, वो अपना ब्रोकर चार्ज लेगा ही लेगा। उसमें दोस्तों बीस रुपये चार्ज कटता है और जीएसटी भी लगती है और भी छोटे मोटे चार्ज लगते हैं। तो दोस्तों उसमें आपको माइनस में ही पहुंच जाएगा और ये ग्यारह रुपये भी कट जाएंगे और ज़्यादा माइनस में भी हो जाएगा। लेकिन दोस्तों ऐसा हो सकता है अगर आप एक ही स्टॉक के बहुत सारे शेयर ख़रीद लेते हैं तो आपको फ़ायदा हो सकता है। जैसे दोस्तों आपका शेयर अगर पचास परसेंट या उससे ज़्यादा कुछ भी बढ़ जाता है, मतलब जब आप सेल करोगे तो आपके बीस रुपये ही कटेंगे। मतलब आप एक साथ कितने भी शेयर सेल कर सकते हो एक ही कंपनी के।
अगर आप एक ही कंपनी के शेयर सेल करते हो एक बार में तो बीस रुपये ही ब्रोकर चार्ज कटेगा। कहने का मतलब है अगर आप बड़ा अमाउंट लगाते हो तो ही आपको फ़ायदा है, एक शेयर या दो तीन शेयर में कोई फ़ायदा नहीं है छोटे शेयर में। इसी तरीके से दोस्तों जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर हैं वो बहुत बहुत पैसे Invest करते हैं तब जाके उन्हें फ़ायदा होता है। तो दोस्तों दस बीस रुपये Invest नहीं करना है, उसमें आपका नुकसान ही होगा। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।